हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अर्धवार्षिक परीक्षा सत्र 18-19 कक्षा 9 विषय संस्कृत। संस्कृत के पेपर को हम पूरा का पूरा डिटेल से देखने वाले हैं कि किस प्रकार से half yearly एग्जाम में आपका पेपर सेट होता है और किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आप देख रहे हैं, अस्माकं देशे षड ऋत्व नव चेतना संचारणाय समायंती। ये आप देख रहे हैं कि एक पैसेज आया हुआ है और इसके नीचे चार पांच आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये पैसेज एक प्रकार से है, तो इसका करना क्या है वो देखें। पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि मैं अस्य गद्यांशस्य समुचितम शीर्षकम लिखम, इसका उचित शीर्षक आपको बताना है। फिर आपको पूर्ण वाक्यन उत्तरत, यहाँ पर चार क्वेश्चन पूछे गए, इनका इसी पैसेज में से आपको आंसर ढूंढ के लिखना होता है। फिर पूछा गया है यथा निर्देशम प्रश्नाम उत्तरत, ये और प्रश्न पूछे गए हैं। शनै शनै इति पदस्य पर्यायवाचीनम लिखत, शनै शनै का पर्यायवाची इसी पैसेज से आपको ढूंढ करके लिखना है। फिर लिखा हुआ है कोकिलास च मधुरम कुजंती अस्मिन पदे क्रियापदम लिखे, इसका क्रियापद लिखना है। तो दोस्तों ये पहला प्रश्न आता है आपका पैसेज का, आप देख सकते हैं कौन सा पैसेज आया हुआ है पिछले साल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आप देख रहे हैं दूसरा, अधोलिखित गद्यांशस्य पठित्वा हिंदी भाषायाम अनुवाद कुरुत। ये आपको दिया गया है नरेंद्र बाल्य कला कालादेव तीक्ष्ण बुद्धि अध्ययन पटुसचासित। यहाँ पर इसका क्या करना है, आपको हिंदी अनुवाद करना है। और इसके आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा, और इसके अथवा में एक और दिया गया आपको, ये वाला आप देख सकते हैं कौन से पार्ट से है, आप इसका भी पता कर सकते हैं। तो इन दोनों में से एक का आपको हिंदी अनुवाद करना है गद्यांश का। फिर तीसरा क्वेश्चन है अधोलिखित पदस्यम श्लोकस्य हिंदी भाषायाम अनुवाद कृत। अब आ गया आपका श्लोक, दो श्लोक दिए गए हैं, आपको इनका हिंदी अनुवाद करना है। पहला आप श्लोक देख सकते हैं अपनी पाठ्य पुस्तक में कौन से पाठ से है, और दूसरा भी देख सकते हैं काव्य शास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमताम व्यसनेन च मूर्खाणाम निंद्रिया क्लेवा। तो देख सकते हैं आप दोनों में से एक का आपको हिंदी अनुवाद करना है। फिर आपकी आती है संस्कृत व्याख्या। चौथा प्रश्न में देख सकते हैं अधोलिखित श्लोकम पठित्वा संस्कृत भाषायाम व्याख्या कुरुत। ये जो श्लोक है आपको दो दिए गए, इनमें से एक का आपको संस्कृत भाषा में इसकी व्याख्या करनी है मित्रों। तो ये चौथा प्रश्न आपका इस प्रकार से सेटअप होता है। पांचवा आप देख सकते हैं आत्मानम नवम्या कक्षायाम पवन इति मत्वा स्वयं प्रधानाचार्य दिन द्वस्य अवकाशार्थम एक प्रार्थना पत्रम लिखित। अपने आप को नवम कक्षा का छात्र पवन मानते हुए अपने प्रधानाचार्य को दो दिन का अवकाश के लिए एक प्रार्थना पत्र लिखिए। ये पांचवा क्वेश्चन आपका। इसके अथवा में देख सकते हैं स्वकीयम अशोकम इति मत्वा राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय जोधपुर से प्रधानाचार्य महोदय प्रति शुल्क मुक्ति प्रार्थना पत्रम प्रदानार्थम प्रार्थना पत्रम पत्र लिखित। तो यहाँ पर शुल्क मुक्ति का आपको प्रार्थना पत्र लिखना है अपने प्रधानाचार्य को, स्वयं को अशोक राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय जोधपुर का छात्र मानते हुए। तो दोनों में से एक आपको करना है। फिर छठा प्रश्न, दो श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में नहीं आए हो। इस आपके प्रश्न पत्र में दो श्लोक जो नहीं आए हैं वो आपको लिखने हैं। सातवां है प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषायाम लिखित। ये पांच प्रश्न है और पांच ही नंबर है। आप देख सकते हैं ये दो तो ये पूछे गए हैं, कौन कौन से पाठों से आप देख लें, स्क्रीनशॉट ले लें चाहे लिख लें। फिर आगे के ये और पूछे गए हैं, कुल आठ प्रश्न पूछे गए हैं जिनमें से पांच का आपको जवाब देना ही देना है। आगे देखें आठवां प्रश्न, रेखांकितम पद्मार्तते प्रश्न निर्माण करो। ये आपको दिए गए, इनका प्रश्न निर्माण आपको करना है रेखांकित शब्दों को देखते हुए। आठवां प्रश्न आपने देखा। नौवां प्रश्न है लघु कथा लेखनिया, रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। ये आपको दिए गए हैं वर्ड, इनको यहाँ पर सेट करना है। जिन खाली स्थानों में जो जो सुटेबल है वहाँ वहाँ इनको सेट करते हुए आपको इसकी लघु कथा बनानी है पूरी एकदम सही। ये आपकी पाठ्य पुस्तक की कोई लघु कथा ली गई है, कोई पैराग्राफ आपका लिया गया है। दसवां प्रश्न आप देखें किस प्रकार से सेटअप होता है। कथानी व्याख्यानी क्रम रहितानि यथाक्रम संयोजनम कृत्वा लिखित। ये आपको क्रम है ना, इनका क्रम अलग अलग दिया गया है, इनका क्रम अभी सही नहीं है, तो इनको सही सुटेबल वाक्य वाक्य को आप सही करके फिर से लिखने का प्रयास करेंगे। तो रामायण से सीता लक्ष्मण चापी वनम अगच्छताम, ये सही नहीं लिखा गया है, क्रम इसका सही नहीं है, तो आप इसका क्रम सही करके फिर से लिखने का प्रयास करेंगे। ऐसा प्रश्न है दसवां। ग्यारहवां प्रश्न है अद्योलिखता नाम वाक्यानाम संस्कृत भाषायाम अनुवाद करो। यह आपको कुछ दिए गए आठ वाक्य कुल मिला करके आठ वाक्य आपको दिखाई दे रहे होंगे। आपको क्या करना है, इनका संस्कृत भाषा में अनुवाद करना है। एक से चार देखें, मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, वह गांव जाता है, राधा खाना खाएगी, हम दो हम दो पत्र पढ़ते थे, तुम सब पत्र लिखो, ये हमारा देश है, ये सुंदर बगीचा है, राम दूध पिएगा। आठ में से चार का आपको क्या करना है, संस्कृत भाषा में अनुवाद करना है। बारहवां प्रश्न देखें, के वर्ण से उच्चारण स्थानम की भवति, के वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है, दंता उच्चारण स्थान कैसा वर्णनाम, दंत से कौन से वर्णों का उच्चारण स्थान होता है, तो ये आपको बताना है। तेरहवा है संधि, संधि विच्छेद करके संधि का नाम लिखिए। धर्मार्थ इत्यपि नासित और गणेश, ये पूछा गया है पिछले साल। चौदहवें में समास विग्रह करके समास का नाम लिखिए। चोर भयम उपग्रामम सुंदर बालक है सप्त दिनम, इनका समास विग्रह करके समास का नाम भी आपको लिखना है। पंद्रहवां प्रश्न देखें, उपसर्ग लिखना है आपको। सुभाषितम और आगच्छ में कौन सा उपसर्ग है वो लिखना है। सोलह में प्रत्यय वदितुम गत्वा आदाय कृतवान, इनमें कौन कौन से प्रत्यय हैं वो लिखने हैं। सत्रहवां प्रश्न है अधोलिखित पदेशु लकार पुरुष वचन नाम निर्देश कुरुत। आपको ये दिए गए हैं चार, इनमें कौन सी धातु है, कौन सा लकार है, कौन सा पुरुष है, कौन सा वचन है, ये आपको लिखने हैं। अठारहवां प्रश्न देखें, निम्न शब्दानाम विपरीत कर्तम शब्दानाम लिखित। पापम का विपरीत शब्द क्या है, अज्ञानम का विपरीत शब्द क्या है, आपको लिखना है। उन्नीसवां प्रश्न देखें, बालक तृतीया विभक्ति एक वचन का रूप लिखिए, युष्मद प्रथमा विभक्ति बहुवचन लिखिए, नदी तृतीया विभक्ति एक वचन लिखिए, फल फल द्वितीय विभक्ति द्विवचन लिखिए, हरि तृतीय विभक्ति द्विवचन। तो ये शब्द रूप से आपका सवाल बन गया है। फिर है बीसवां सवाल, संख्यावाची शब्दानाम संस्कृत भाषा या लिखित। सोलह को संस्कृत में क्या कहेंगे, तीन पुस्तकें को संस्कृत में किस प्रकार से लिखेंगे। तो ये आपका पूरा का पूरा बीस प्रश्नों का जो है पेपर सेटअप इस प्रकार से होता है। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करें। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर कक्षा नौ और दस के पूरे के पूरे पेपर आप वहां पर देख सकते हैं। तो चैनल की प्लेलिस्ट में जरूर जाएं, पूरे पेपर आपको वहां मिल जाएंगे। जिन विषयों के पेपर नहीं हैं उनके मैं डालने का जल्दी प्रयास करूंगा। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।